सो गाइस यहाँ पर दिया हुआ है Automatic street light का डायग्राम और आज हम बनाने वाले हैं Automatic street light जो कि LDR से यूज़ होती है। जैसे कि दोपहर को ये लाइट ऑफ रहेगी और जैसे ही शाम हो जाएगी तब ये लाइट ऑन हो जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले डायग्राम दिया हुआ है, तो हम शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले दी हुई है नाइन वोल्ट की बैटरी। यहाँ से आगे जा रहा है वोल्टेज, आगे जाके यहाँ से वो दो पार्ट में डिवाइड होगा, एक नीचे आएगा और एक साइड में जाएगा। तो सबसे पहले जो नीचे आने वाला जो वोल्टेज है वो आएगा वन किलो ओम के रेजिस्टर में। तो वन किलो ओम के रेजिस्टर में आने की वजह से वो वोल्टेज होगा ड्रॉप। ड्रॉप होने के बाद वो आएगा डी में, डी यानी कि एलईडी जो कि लाइट एमिटिंग डायोड है। वहाँ से आकर वो आएगा B C five four seven transistor में, तो उसके कलेक्टर में आएगा। तो कलेक्टर पर आकर वो वोल्टेज रुक जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी हमारा ये जो ट्रांजिस्टर है पूरा, ये अभी ऑफ है। तो सबसे पहले उसको ऑन करना पड़ेगा, तभी हमारी एलईडी ऑन होगी। तो अभी यहाँ से आने वाला जो वोल्टेज है ये कलेक्टर पर आकर रुक गया। तो अभी यहाँ से जाने वाला दूसरा वोल्टेज वो भी आगे जाके दो पार्ट में डिवाइड होगा। वहाँ से वो नीचे आएगा और नीचे आकर वो सबसे पहले आएगा वन किलो ओम के रजिस्टर में, तो वहाँ से वोल्टेज ड्रॉप होगा। वहाँ से भी ये B C five four seven जो कि हमारा दूसरा ट्रांजिस्टर है उसके कलेक्टर पर आकर रुक जाएगा, क्योंकि हमारा ये जो ट्रांजिस्टर है पूरा वो अभी ऑफ कंडीशन में है, इसीलिए वो भी कर, वोल्टेज जो है वो कलेक्टर पर आकर रुक जाएगा। तो अभी एक वोल्टेज यहाँ पर रुका हुआ है और दूसरा वोल्टेज यहाँ पर है। तो अभी हमारा तीसरा वाला वोल्टेज, तो तीसरा वाला जो वोल्टेज है वो जा रहा है हंड्रेड किलो ओम के रजिस्टर में, यानी कि वहाँ से वोल्टेज यहाँ की कंपेयर में ज़्यादा ड्रॉप होगा और वहाँ से वो आगे आकर दो पार्ट में यहाँ से डिवाइड होगा, एक आएगा अंदर और एक जाएगा नीचे। अभी यहाँ से जाने वाला जो वोल्टेज है ये इतना कम है कि वो बेस में जा रहा है, लेकिन उसकी वजह से ट्रांजिस्टर ऑन नहीं हो रहा है। तो सबसे पहले हमें ज़्यादा वोल्टेज उधर जाना जाने देना पड़ेगा। तो हाँ, आगे देखते हैं कि LDR में जो ऊपर से आने वाला वोल्टेज है ये LDR में आएगा। जब भी LDR पर लाइट होगी यानी कि उस पर प्रकाश ज़्यादा होगा तो LDR की जो वैल्यू है ये कम होगी, यानी कि क्या होगा कि इसका जो रेजिस्टेंस है वो कम होगा। तो यहाँ से ऊपर से आने वाला जो वोल्टेज है ये यहाँ से डायरेक्ट नीचे आकर डायरेक्ट चला जाएगा बैटरी के नेगेटिव में। तो यहाँ से वोल्टेज जा नहीं रहा है तो ये एलईडी ऑन नहीं होगी।
अभी शाम हो रही है, शाम होते ही अंधेरा आ जाएगा, तो यहाँ से आने वाला जो वोल्टेज है वो तो वैसे ही रहेगा, यहाँ से आने वाला वोल्टेज भी वैसे ही रहेगा। फर्क पड़ेगा LDR में। जो नीचे आने वाला जो वोल्टेज है, यहाँ पर अंधेरा होने की वजह से LDR का रेजिस्टेंस बढ़ेगा। LDR यानी कि light dependent resistor, light dependent resistor. तो इसका जो रेजिस्टेंस है ये बढ़ेगा, बढ़ेगा यानी कि जो ऊपर से आने वाला वोल्टेज है वो यहाँ पर रुक जाएगा। यहाँ पर रुकने की वजह से यहाँ पर जो जाने वाला वोल्टेज है वो ऊपर से भी आएगा और यहाँ पर से नीचे से भी आएगा, यानी कि यहाँ से जाने वाला जो वोल्टेज है ये बढ़ गया। तो इसकी वजह से क्या होगा कि बेस में जो वोल्टेज जा रहा है इसकी वजह से हमारा ये वाला जो ट्रांजिस्टर है ये हो जाएगा ऑन। ये वाला ट्रांजिस्टर अगर ऑन होता है तो ऊपर से आने वाला जो वोल्टेज है ये कलेक्टर में से अंदर जाएगा और एमीटर में से बाहर निकलेगा। कलेक्टर में से अंदर जाएगा और एमीटर में से बाहर निकलेगा। वहां से वो वोल्टेज आगे बढ़ के यहाँ से दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक नीचे जाएगा और दूसरा दूसरे वाले ट्रांजिस्टर के बेस में जाएगा। एक नीचे जाएगा और दूसरा वाला जो वोल्टेज है ये जाएगा दूसरे वाले ट्रांजिस्टर के बेस में। और यहाँ बेस में जाने की वजह से ये वाला भी जो हमारा ट्रांजिस्टर है ये हो जाएगा ऑन, ट्रिगर। तो ये ट्रिगर होने की वजह से यहाँ से जो सबसे पहले वोल्टेज आकर कलेक्टर पे रुक गया था वो अभी जाएगा यहाँ से अंदर और एमीटर में से बाहर निकलेगा। कलेक्टर में से अंदर जाएगा और एमीटर में से बाहर निकलेगा। एमीटर में से बाहर निकलने के बाद वो यहाँ से इसको एक रास्ता मिलेगा जो कि एमीटर में से डायरेक्ट जा रहा है 9 वोल्ट की बैटरी में। तो इसकी वजह से क्या होगा कि ये हमारा जो पूरा का पूरा पाथ है ये हो गया क्लोज, ये पूरा जो पाथ है ये हो गया क्लोज। तो हमारी ये जो एलईडी है ये हो जाएगी ऑन। कभी जब रात होगी तब, यानी कि LDR का रेजिस्टेंस जब बढ़ जाएगा तभी ये हमारी एलईडी हो जाएगी ऑन। तो ये है हमारा सर्किट डायग्राम जो कि Automatic Street Light का है। ये हो गई हमारी थियरी। अब देखते हैं हम इसके पूरे के पूरे कंपोनेंट्स और उसके बाद में देखते हैं प्रैक्टिकल कि यही वाली जो सर्किट है इसको हम breadboard पर कैसे बना सकते हैं। आइए तो वो देखते हैं।
सो गाइस यहाँ पर हमने दिए हुए हैं कि सभी कंपोनेंट्स यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं। तो उसमें लगेगा आपको सबसे पहले breadboard, उसके बाद में वन किलो ओम के दो रजिस्टर, उसके बाद में हंड्रेड किलो ओम का एक रजिस्टर, उसके बाद में टेन किलो ओम का एक रजिस्टर, उसके बाद में लगेगी एक एलईडी, एक LDR, दो transistors, एक nine volt battery, battery cap और कुछ जंपर केबल्स। तो यहाँ पर आपको सब कुछ कंपोनेंट्स दिखाई दे रहे हैं और ये सभी कंपोनेंट्स की कॉस्ट एकदम कम है, यानी कि ये वाली जो आपकी सर्किट है पूरी की पूरी, इसको आप कम से कम बजट में भी आराम से अपने घर पर बना सकते हैं। तो गाइस ये हो गए हमारे कंपोनेंट्स और अभी देखते हैं कि इसको breadboard पर माउंट कैसे करते हैं, यानी कि इसको कैसे बनाया जा सकता है। तो आइए देखते हैं उसका प्रैक्टिकल। सो गाइस सबसे पहले लेना है हमें एक breadboard और बैटरी कैप। तो बैटरी कैप में आप लोगों को पहले वाले ही वीडियो में दिखाया जा रहे जा सकता है और यहाँ पर आपको पहले वीडियो में हमने दिखाया था कि यहाँ पर breadboard में चार कनेक्शन, चार पार्ट होते हैं, A part, B part, C part और डी पार्ट। तो उसमें हमें ए और डी पार्ट में सिर्फ बैटरी या बैटरी कैप लगानी है। तो आइए उसको लगाते हैं। ये वाला जो रेड वाला है ये पॉजिटिव है और ब्लैक वाला है वो है नेगेटिव। तो इसको हमने ए पार्ट में पॉजिटिव लगा दिया पहले वाले होल में, और ब्लैक जो है जो कि हमारा नेगेटिव है इसको हमने लगाया डी पार्ट के पहले वाले होल में। अब हम लगाते हैं वन किलो ओम का रजिस्टर। इसके दोनों टर्मिनल को बेंड करके हमें ए पार्ट और बी पार्ट में इसको ऐसे माउंट करना है, ए और बी पार्ट के बीच में। अब हम लगाते हैं इसके साथ में एक एलईडी। एलईडी का ये जो बड़ा वाला टर्मिनल है ये है पॉजिटिव और ये छोटा वाला जो है ये है नेगेटिव। तो बड़ा वाला जो कनेक्शन है इसको हमें लगाना है रजिस्टर के साथ, यानी कि बी पार्ट में। और ये जो हमारा छोटा वाला जो टर्मिनल है जो कि नेगेटिव है इसको हमें लगाना है सी पार्ट में। तो इसको हमने ऐसे वर्टिकली लगा दिया। उसके साथ हम लगाने वाले transistors जो कि B C five four seven है। इसमें आपको तीन टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं। ये जो पहला वाला जो है ये है कलेक्टर, उसके बाद में बीच में है बेस और लास्ट में है एमीटर। तो कलेक्टर को हमें लगाना है एलईडी की एक साथ, एलईडी की लाइन में, यानी कि उसको हम कलेक्टर को और एलईडी का जो नेगेटिव है उसको हम लगाएंगे वर्टिकली, और पूरा का पूरा transistors है ये लगेगा हॉरिजॉन्टली। अब हम लगाएंगे ये वाला दूसरा रेजिस्टर जो कि वो भी वन किलो ओम का है। इसके दोनों टर्मिनल ऐसे बेंड करके हमें लगाना है ए पार्ट और बी पार्ट में। जैसे कि यहाँ पर पहले आपको दिखाई दे रहा है ये वाला रजिस्टर, वैसे ही हमें ये वाला रजिस्टर भी सेम लगाना है।
और उसके साथ में हमें लगाना है दूसरा ट्रांजिस्टर। तो ट्रांजिस्टर में ये तीन टर्मिनल है, कलेक्टर, बेस और एमीटर। तो उसको भी हम सेम ऐसे ही लगाएंगे जैसे एलईडी के साथ लगाया था। इसका जो कलेक्टर है वो लगेगा हमारे रेजिस्टर के लाइन में, यानी कि उसकी वर्टिकल लाइन में, और पूरा ट्रांजिस्टर लगेगा हॉरिजॉन्टली। अभी हम लगाते हैं 100 किलो ओम का रेजिस्टर। इसको भी हम ऐसे बेंड कर रहे हैं और बेंड करके उसको हम लगाएंगे लास्ट में। जैसे कि हमने ये जो दोनों रजिस्टर लगाए वैसे ही तीसरा वाला रजिस्टर भी हम ऐसे ही लगाएंगे, जो कि वर्टिकली लगेगा। तीनों रजिस्टर हमारे यहाँ पर वर्टिकली लग गए हैं। अभी उसके साथ में ये जो लास्ट वाला जो रजिस्टर है इसकी लाइन में हम लगाएंगे LDR, LDR जो कि लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर है। इसके भी आप देख सकते हैं कि दो टर्मिनल है, तो दो टर्मिनल में पहला वाला जो टर्मिनल है उसको हम लगाएंगे बी पार्ट में लास्ट वाले रजिस्टर के साथ, और उसका जो दूसरा टर्मिनल है LDR का जो दूसरा टर्मिनल है इसको हम लगाएंगे सी पार्ट में कहीं पर भी। सी पार्ट में आप उसको कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो ये लग गया ऐसे। अभी हम लगाते हैं जंपर केबल्स। तो जंपर केबल्स में सबसे पहले एक जंपर केबल लेते हैं, उसको लगाएंगे हम LDR के दूसरे टर्मिनल की लाइन में, यानी कि उसके जो दूसरा टर्मिनल है उसकी वर्टिकल लाइन में हमें जंपर केबल का एक कनेक्शन लगाना है, और दूसरा वाला जो कनेक्शन है उसको हम लगाएंगे यहाँ पर जो बैटरी का नेगेटिव है उसकी लाइन में, उसकी हॉरिजॉन्टल में। तब देख सकते हैं ये भी हमने लगा दिया। अभी दूसरा जंपर केबल, दूसरे जंपर केबल को हमें लगाना है 100 किलो ओम का रजिस्टर और LDR की एग्जैक्ट बीच में, उसकी एग्जैक्ट बीच में लगाना है। और ये जो दूसरा टर्मिनल है उसको हमें लगाना होगा दूसरे वाले ट्रांजिस्टर के बेस के साथ, दूसरे वाले ट्रांजिस्टर के बेस के साथ। तो ये हमने वैसे लगा दिया। अभी हम लगाते हैं तीसरा जंपर केबल। तीसरे जंपर केबल का एक टर्मिनल उसको आपको लगाना है दूसरे ट्रांजिस्टर के एमीटर की लाइन में, दूसरे ट्रांजिस्टर के एमीटर की लाइन में। और ये जो दूसरा वाला टर्मिनल है इसका, उसको हम लगाएंगे पहले वाले रेजिस्ट, पहले वाले ट्रांजिस्टर के बेस में, उसको हम लगाते हैं पहले वाले ट्रांजिस्टर के बेस में। और एक जंपर केबल लेंगे, उसका जो पहला वाला टर्मिनल है उसको हम लगाएंगे पहले वाले ट्रांजिस्टर के एमीटर में, पहले वाले ट्रांजिस्टर के एमीटर में। और जो दूसरा वाला जो इसका कनेक्शन है उसको हम लगाएंगे बैटरी के नेगेटिव में, उसको हम लगाएंगे बैटरी के नेगेटिव में।
ऐसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो दोनों केबल आपको दिखाई दे रहे हैं, जंपर केबल, ये एल बैटरी का जो नेगेटिव है उसकी लाइन में ही है। अभी हमें लास्ट में लगाना है टेन किलो ओम का रेजिस्टर, तो इसको हम बेंड करेंगे और उसको लगाएंगे जो हमारा पहला वाला transistors है यहाँ एलईडी के नीचे की ओर, उसके बेस में, उसके बेस में, और दूसरा इसका जो टर्मिनल है इसको हम लगाएंगे बैटरी के नेगेटिव की लाइन में, उसको हम लगाएंगे बैटरी की नेगेटिव की लाइन में। तो गाइस ये हो गई हमारी सर्किट कंप्लीट। आप देख सकते हैं कि हमारी सर्किट जो है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो गई है। तो आइए हम देखते हैं इसका वर्किंग, कि ये सर्किट जो है हमारी ये कैसे वर्क करती है। सो गाइस यहाँ पर हमने बैटरी कनेक्ट कर दी है और अब टेस्टिंग के लिए ये सर्किट रेडी है। तो यहाँ पर अभी लाइट ऑन नहीं हो रही है, लेकिन जब भी ये LDR पर अंधेरा आएगा वैसे ही ये लाइट हो जाएगी ऑन। ऐसे अगर LDR पर फिर से लाइट आएगी तो ये हमारी एलईडी ऑफ रहेगी, लेकिन जिस जैसे ही उस पर अंधेरा आ रहा है तो हमारी एलईडी हो जा रही है ऑन। सो गाइस ये हो गई हमारी Automatic street light की सर्किट पूरी की पूरी। Thank you.